कोरोना को मात देना और कोरोना से को मात देने के बाद 14 दिन बाद प्लाजमा डोनेट करना ताकि कोरोना के जो पीडित है जो पॉजिटीव है वो एक बार फिर ठीक होग पाए हमारे साथ देश की पहली प्लाजमा डोनर स्मृती ठक्कर मौजूद है उनी से बातचीत करते हैं प्लाजमा आपने डोनेट किया तो कोई वीकनेस आपको लगी क्या ख्याल आ रहा था क्या दुबारा से कोरोना नहीं हो जाएगा यह सारे चीज़े क्या आपके दिमाग में चल रही थी जी सुबर जैसे मुझे डॉक्टर के कॉल आए तो उन्होंने मुझे पूरी प्रोसीजर समझाई कि कैसे हम आपका प्लाजमा लेंगे और यह प्लाजमा की पेशेंस के लिए कैसे यूसफुल होगा तो जैसे मुझे उन्होंने पूरी प्रोसीजर समझाई तो अपके आपको क कि आपके ब्लॉड में सी जो प्लाज्मा कॉम्पनेंस है वह हम लेने वाले हैं एंद ब्लॉड विल बी बाक्टो या बॉड़ी तो वह कंप्लीटली सेफ था उन्होंने ये भी बोला कि हमने पूरा जो रूम है जहां पी ये ठरापी जहां पी प्रोसीजर होने वाली है वह भ है जैसे ही मेरे रिपोट्स नॉर्मल है एंड माई हैल्थ इस रियाली गुड तो इसके बाद मैं शाम को अपना प्लाज्मा डोनेट करने के लिए गई ये बताए आपको ये ख्याल कैसे आया कि प्लाज्मा डोनेट करना चाहिए क्या सोच उसके पीछे थी ख्याल तो मारे राज्यर को पर्मिशन मिली थी गावर्मेंट से कि हम प्लाज्मा ठेरापी अभी गुजरात में चालू कर सकते हैं एंड ये आपके रिपोट्स काफी नॉर्मल है एंड और हेल्थ कंडिशन इस वेरी गुड तो जैसे मुझे ये पूरा पूरा प्रोसीजर समझ में आ जो पेशन सीरे से मैं उनको यही बोलना चाहूंगी कि आप प्लीज पैनिक मत कीजे जो भी आपकी हेल्थ कंडिशन है सिफ ट्रस्ट ऑन डॉक्टर्स कि वह आपको बचा लेंगे और पैनिक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें सबसे जादा जो इंपोर्टेंट है वह आपकी इम्मूनिटी है अगर आपकी इम्मूनिटी आप वीक वीक होगी तो आपको ब्लाजमा थेरपीको लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं उनको आप क्या कहेंगी क्योंकि लोग यह कहते हैं कि एक जो परसेप्शन है कि वीकनेस लग जाती है कोरोना दुबारा से हो सकता है तो उनको लेकर आप क्या कहें आई जी बिलकुल यह बात कंप्लीटली गलत है ऐसा कुछ भी नहीं है यह यह प्रोसीजर मेरे 99 मिनिट्स चला था वो दौरान्थ मुझे ना तो कोई विकनेस थी या ना तो कोई ड्राउजिनस या कुछ नहीं था एंड प्रोसीजर बहुत ही सिंबल है तो डरने की या घबराने की जरूरत नहीं है आपको वापस वाइरस नहीं हो पाएगा क्योंकि आपकी बॉड जरूरत नहीं है एक चीज यह भी पूछना चाते है स्पृति जब आपको पता चला कि कोरोना आपका पॉजिटिव रिपोर्ट आया तो साइकोलोजीकली वो कितना एफेक्टिव रहत है क्योंकि इन दिनों यह है कि साइकोलोजीकली लोगों को जाधा लोग उससे परेशा कि मुझे पता चला कि मेरे रिपोर्ट पॉजिटिव थे मैं भी बहुत पैनिक कर चुकी थी कि मैं रो रही थी रात को सुबर एवरी दे और नाइट आइट आइट आपको पैनिकिंग अलोट पर जब फिर यह वहां पे हमें साइकोलोजीस पी प्रोवाइड की गए कि वह ह हमारे मतलब आते थे हमारे से हमसे बात करते थे एंड हम एक पॉजिटिविटी देते थे कि कोई डरनी की जरूरत नहीं है लुक एट यॉर कंपलीटली फाइन तो आपको क्यो रोना रहा है कि आपको क्यो पैनिक हो रहा है हो आपको थोड़े सिम्टम से वह हो जाएंगे व अपने आपको mentally strong रखो कि आप कोई भी कुछ भी आए तो आप उनसे fight कर सको और यह जो वाइरस से हमें बाहर निकलने में सिर्फ immunity है जो हमारी help कर सकती है सो प्लीज भी mentally strong डरिये मत लगता है डर बट सिर्फ यह सोचे कि उनों थोड़े दिन है थोड़े दिन निकालना है and then you'll be completely fine लोगों को क्या कहेंगी जो लोग अभी recover हो चुके है COVID-19 में से तो मैं उनको बोलना चाहूंगी कि यह प्लाजमा थेरापी काफी हद तक यह आपको वीक ना समझे और ना डरिये कि आपको फिर से होगा और फिर से होगा और फिर से होस्पिटल जाना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है डॉक्तर ने आपको अल्रेडी रिकवर कर दिया है you already have antibodies in your body so डरने की कोई बात ही नहीं है और यह प्रोसेजर बिल्कुल भी painful नहीं है it is very simple just like a blood donation so मैं सबको यह दर्खास करना चाहूंगी कि प्लीज आप आगे जाके जाए और प्लाजमा डोनेट कीजे जिन से जो भी कि पेशन्स क्रिटिकल है सीरियस है उनकी लाइफ आप सेव कर सकते हो चली यह थी स्मुरूती ठककर जिनका कहना है कि लोग जो ठीक हो चुके है कोरोना से वो जाए अपना प्लाजमा जो है उसे डोनेट करें ताकि कि किसी और की जिन्दगी को बचा सके कामेरामेन उज्व